नमस्कार फ्रेंड, Wheel To Guide में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट संतोष कुमार। दोस्तों, इस वक्त हम मौजूद हैं देश की राजधानी दिल्ली में। दिल्ली की इस कड़ी में हम लेके आए हैं आपको, जी हाँ, पुराना किला। दोस्तों, इस पुराने किले को वैसे पांडवों का किला भी कहा जाता है। जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं यही वो किला है जहाँ से मुग़ल सम्राट हुमायूँ की गिर के मृत्यु हुई थी। तो दोस्तों चलें इस किले के अंदर और आपको हम आ, हम आपको लेके चलते हैं इसके अंदर। तो चलिए मेरे साथ। दोस्तों, हम जैसा कि हम पुराने किले के अंदर आ चुके हैं। आप जो हमारे पीछे ये दीवार देख रहे हैं, ये पुराने किले की दीवार है जो लगभग ढाई किलोमीटर लंबी दीवार, मतलब इस किले के चारों तरफ आप एक तरफ से जाएंगे तो ढाई किलोमीटर की पूरा चक्र काट के आना पड़ेगा। ये ढाई किलोमीटर की दीवारें हैं और इन दीवारों की मोटाई आप लगभग लगभग चार से पाँच मीटर की मोटाई इन दीवारों की है। दोस्तों, आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि ये यहाँ से देखने में कितना भव्य लग रहा है। यदि आप उस टाइम पे पंद्रह सौ चालीस के टाइम पे जब ये बना होगा तो उस टाइम ये कितना भव्य लगता होगा। तो आप देखिए दोस्तों, अब इस वक्त लोगों ने यहाँ पे जो रख रखाव के व्यक्ति हैं उन्होंने अपने यहाँ कमरे बना लिए हैं, वो यहीं पे रहते हैं और हम आपको और आगे लेके चलते हैं। तो देखिए दोस्तों, जब पंद्रह सौ चालीस में यह किला बना होगा उस टाइम इसकी भव्यता कितनी अच्छी रही होगी, आप इसे देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो चलिए हम आपको किले के और अंदर लेके चलते हैं और कुछ दिखाते हैं।
दोस्तों जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं, हम पुराने किले की इस दीवार के ऊपर खड़े हुए हैं। दोस्तों देखो, आप इस मोबाइल कैमरे से देख सकते हैं कि ये दीवार कितनी बड़ी और कितनी चौड़ी बनी हुई है। और सामने आप देख सकते हैं इसमें शेर शाह सूरी का जो बना हुआ एक अंदर जो महल है वो भी आप सामने देख सकते हैं। उसके पास हम आपको लेके चलेंगे। दोस्तों इस दीवार के साथ साथ चलते हैं और इसके बारे में कुछ आपको जानकारी मैं देता हुआ चलता हूँ। दोस्तों जैसे कि आप इस वीडियो कैमरा के माध्यम से देख पा रहे हो, ये पुराने किले के कुछ अवशेष है जो नीचे हैं। हम दीवार के ऊपर लगभग पंद्रह मीटर की ऊंचाई पर खड़े हुए हैं। आप उससे नीचे देख सकते हैं कि ये कुछ जो किले के बने हुए अवशेष हैं आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों मैं मैं इस किले के बारे में आपको जानकारी देना चाहूँगा। दोस्तों यह किला यमुना नदी के किनारे बना हुआ किला है। इस किले को सबसे पहले सन पंद्रह सौ चालीस में अफ़गान शहंशाह शेर शाह सूरी ने बनवाया था, जो लगभग इसे बनने में पाँच वर्ष का समय लगा था, जो सन पंद्रह सौ पैंतालीस में जाके पूर्ण हुआ। दोस्तों इसके कुछ अवशेष हैं जो आप अभी देख रहे हैं और मैं आपको इसको जो मेन जो मस्जिद है किले की और जो एक भवन बनवाया हुआ है शेर शाह सूरी ने, उसके अंदर लेके चलता हूँ। दोस्तों इस किले के अंदर लगभग तीन बड़े द्वार हैं, जिसमें से एक सबसे बड़ा द्वार हुमायूँ का द्वार भी कहलाता है, जिसके पास भी हम आपको लेके चलते हैं। तो चलिए मेरे साथ और बने रहिए इस वीडियो में, इसके बारे में और आगे जानकारी हम आपको देते हैं। जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये सन पंद्रह सौ चालीस में जब ये बन के तैयार हुआ पंद्रह सौ पैंतालीस में, उस वक्त ये घोड़ों का अस्तबत अस्तबल कहलाता था और यहाँ घोड़े बांधे जाते थे। दोस्तों घोड़ों का अस्तबल होने के साथ साथ यहाँ हाथी और कई ऐसे जानवर थे जो शेर शाह सूरी ने अपने पाल रखे थे। तो आप देख सकते हैं मोबाइल स्क्रीन पर इस अस्तबल को कितना सुंदर बना हुआ और कितना भव्य विशाल बना हुआ अस्तबल है। और इसके बाद मैं आपको इस पुराने किले के और अंदर लेके चलता हूँ, तो चलो मेरे साथ। दोस्तों हम पुराना किले के अंदर आ चुके हैं। इस वक्त मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं इस मस्जिद का नाम है किला है कुन्हा मस्जिद। दोस्तों इस मस्जिद का नाम अभिप्राय पुराने किले की मस्जिद है, जिसका उपयोग एवं सामुदायिक मस्जिद के रूप में होता था। इसे शेर शाह द्वारा सन पंद्रह सौ इकतालीस में बनवाया गया था। इस मस्जिद को अत्यधिक खूबसूरत दिखाने के लिए पीले एवं लाल बलुआ पत्थर में सफ़ेद एवं काले संगमरमर का प्रयोग हुआ है।
यह अतिरिक्त नक्काशी एवं टाइल कार्य द्वारा भी इसे अलंकृत किया गया है। बड़ी संख्या में निर्मित झरोखे, सजावटी खिड़कियां और पिछली दीवार के कोनों पर बने अष्टभुजाकार बुर्ज मस्जिद की खास विशेषताएं हैं। इबादत गाह की लंबाई इक्यावन मीटर और चौड़ाई पंद्रह मीटर है तथा पूर्व भाग का मध्य हिस्सा सोलह पॉइंट पाँच मीटर ऊंचा है। जो आप मेरे सामने देख रहे हैं दोस्तों, ये लगभग साढ़े सोलह मीटर ऊंचा है। जो इस किले पर आप देख रहे हैं, इस किले की जो सफ़ेद संगमरमर से बने हुए पत्थर में है, आप इसमें कुरान की आयतें लिखी हुई देख सकते हैं। जो द्वार के चारों तरफ कुरान की लिखी हुई आयतें हैं, जो सफ़ेद संगमरमर में और लाल बलुआ पत्थर में भी आपको देखने को मिलती हैं। तथा इसमें बहुत अताय काला संगमरमर का भी उपयोग किया गया है, जो आप देख सकते हैं। बीच में काला संगमरमर और सफ़ेद संगमरमर है और लाल बलुआ पत्थर में भी कुरान की आयतें लिखी हुई हैं, जिसे आप हमारे वीडियो में देख सकते हैं। और ये कितनी सुंदर नक्काशी से बनाए हुए मस्जिद के द्वार हैं, जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं। तो चलिए इस मस्जिद के अंदर आपको लेके चलते हैं। तो आइए, इस मस्जिद के अंदर आ चुके हैं। इस मस्जिद के अंदर आते ही लाल बलुआ पत्थरों से बनी हुई जो ये गुंबददार जो इसकी छत है, आप देख सकते हैं, गुंबददार बनी हुई छत, बहुत ही गोलाई में बनी हुई छतें हैं इस मस्जिद की, जिसे लगभग चार भागों में बनाया हुआ है। एक बीच का सबसे बड़ा भाग, उसके अगल बगल छोटे छोटे भाग तथा मस्जिद के सामने छोटे गेट में आप देख सकते हैं मस्जिद में ये सामने जो सफ़ेद संगमरमर का उपयोग किया गया है, इसमें भी कुरान की आयतें सारी लिखी हुई हैं, जिसे आप अब अभी मेरे वीडियो के कैमरे में देख रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये पुराने किले के अंदर मौजूद शेर मंडल है। अब हम शेर मंडल पे आ चुके हैं। इसके बारे में कुछ जानकारी देना चाहूँगा दोस्तों। दो मंजिला अष्टकोणीय मंडप लाल बलुआ पत्थर सहित धारीदार संगमरमर से बना हुआ है। ऐसा विश्वास है कि इसका निर्माण शेर शाह सूरी ने पंद्रह सौ इकतालीस में कराया था। बाहर की ओर से इस इमारत के प्रत्येक कोने में गहरी मेहराबें बनाई गई हैं। दूसरी मंजिल पर चौड़ा चौपाड़ के आकार का कमरा है, जिसमें भी की गहरी मेहराबें तथा इसके भीतरी भाग में कचिक सजावट है। गचकरी में ज्योतिमय चित्रकारी की गई है। संभवतः शेर शाह ने इसे अपने मनोरंजन के उद्देश्य से बनाया था, किंतु ऐसा कहा जाता है कि हुमायूँ ने इसका उपयोग अपने पुस्तकालय के लिए किया और इसी मंडप की सीढ़ियों से गिरकर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। दोस्तों, जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं, यही वो शेर मंडप है, या आप इसे उस समय हुमायूँ का पुस्तकालय भी कहा जाता था। ऐसा मानना है कि इसी पुस्तकालयों की सीढ़ी से चढ़कर हुमायूँ अचानक से गिर पड़ा था, जिसके कारण उसकी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में मृत्यु हो गई थी। ये वही पुस्तकालय है जिसमें हुमायूँ की सन पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में मृत्यु हो गई थी। मैं इसके आपको चारों तरफ दिखाना चाहूँगा। इस पुस्तक इस पुस्तकालय को बहुत सुसज्जित ढंग से बनाया गया है, जिसमें यह दो मंजिला बना हुआ है, आप देख रहे हैं। तो इसके बाद मैं और आपको इसके और आगे लेके चलता हूँ पुराने किले की दूसरी जगहों पर, जहाँ से आपको कुछ और जानकारी देना चाहूँगा। तो चलिए आप मेरे साथ। दोस्तों, जैसा कि आप अभी आप देख रहे हैं, इसको हमाम कहते हैं। ये ईंटों से निर्मित हमाम अब खंडर हो चुका है। इसको लगभग तीन पॉइंट दो मीटर वर्गाकार कमरे के चारों ओर अवशेष आज भी आप देख सकते हैं बने हुए हैं। इसको शेर शाह सूरी ने अपने स्नानगार के लिए बनाया गया हमाम है, जिसे आप देख सकते हैं। कुछ नालियाँ ऐसी हैं कुछ जो पानी ऊपर से नीचे आता था और नीचे से ऊपर जाता था। दोस्तों, जैसा कि आप मेरे आ, सामने देख रहे हैं, यह पुराने किले के तीन मुख्य द्वारों में से एक द्वार है, जिसे आप इस वक्त देख रहे हैं। अब ये पूरी तरीके से जर्जर हो चुका है, फिर भी इसके कुछ अवशेष हैं जो आपको देखने को मिलेंगे, तो आप देख सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं इस पुराने किले की दीवार को, और इस दीवार के साथ में ही आप दीवार के साथ में आप देख रहे हैं ये जो पानी भरा हुआ है, इसको अब लेक बना दी गई है। पहले यह एक खाई हुआ करती थी जो यमुना के पानी से भरी रहती थी, ताकि कोई भी आक्रमणकारी इस किले के ऊपर हमला ना कर सके। दोस्तों, पुराने किले के बारे में मैं आपको और कुछ बताना चाहता हूँ। दोस्तों, पुराना किला जो प्राचीन दीप पनाह नगर के अंदर बना किला है। इस किले का निर्माण शेरशाह सूरी ने सन पंद्रह सौ चालीस से पंद्रह सौ पैंतालीस के बीच बनवाया था। इस किले में तीन बड़े दरवाजे हैं और इसके अंदर एक मस्जिद भी है। हिंदू साहित्य के अनुसार यह किला इंद्रप्रस्थ के स्थान पर बना हुआ है, जो पांडवों की विशाल राजधानी हुआ करती थी। अफगानी शासक शेरशाह सूरी ने मुगल बादशाह हुमायूँ को हराकर दिल्ली पर शासन किया। इस किले के चारों तरफ एक खाई का निर्माण जो आप अभी देख रहे हैं कराया गया था, जो सुरक्षा के हिसाब से खोदी गई थी। इस किले की चारों ओर से दीवार लगभग जो देख रहे हैं आप मेरे पीछे ढाई से ढाई किलोमीटर लंबी, और इसके अंदर शेरशाह द्वारा बनाया गया दो मंजिला भवन, जिसे शेर मंडल भी कहा जाता है। इसी भवन में हुमायूँ का पुस्तकालय हुआ करता था, जो आपको मैंने अंदर बताया था। ऐसा कहा जाता है कि इसी भवन के अंदर से हुमायूँ का जो पैर था वो फिसल गया था अजान की वक्त, और वो और वो गिरने की वजह से, चोट खाने के वजह से कुछ सालों बाद सन पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में उनकी हुमायूँ की मृत्यु हो गई थी। दोस्तों, पुराने किले के दाईं ओर माता कुंती का भी एक मंदिर है और बाबा भैरव मंदिर भी इसी किले में आता है। कहा जाता है कि महाभारत के पांडवों की राजधानी इंद्रप्रस्थ भी इसी किले के स्थान पर थी, जो मुग़ल द्वारा ध्वस्त करके इस किले का निर्माण कराया गया था। इसके सबूत आज भी खुदाई में मिलते हैं। पुराने किले का असली नाम शेर का किला था। तो दोस्तों, ये कुछ जानकारी थी पुराने किले के बारे में।
तो दोस्तों, कैसी लगी ये वीडियो आप हमें ज़रूर बताएं और इसी प्रकार की और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।